नमस्ते, मेरा नाम शुभम है और आप मुझे Brain of Bihar पे देख रहे हैं। SAHARA INDIA से रिलेटेड एक दो अपडेट है और दुर्गा पूजा का मौसम चल रहा है। सभी लोगों को दुर्गा पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। और ये हम कामना करते हैं कि दुर्गा जी ही कुछ कर सकती हैं सहारा CRCS रिफंड में, तभी भुगतान मिलने की कुछ उम्मीद है। ऐसे कोर्ट कचहरी और हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आते रहेगा और उसका निष्पादन होते रहेगा, लेकिन भुगतान नहीं हो पा रहा है, क्योंकि जो दस हजार रुपया देने की बात थी CRCS की, इसका कितना परसेंट रिलीज हुआ अभी इसकी कोई जानकारी नहीं है। और दिसंबर तक में सारा भुगतान कर देना है as per supreme court guideline, नहीं तो 5000 करोड़ रुपया में जो शेष बचा रहेगा वो फिर सहारा सेबी रिफंड अकाउंट में वापस कर देना है कि फिर दोबारा सुनवाई होगा तो जो उसमें फैसला होगा उस हिसाब से काम किया जाएगा। लेकिन जो स्पीड है CRCS का, जो तरीका है, उससे नहीं लग रहा है कि दिसंबर तक में ये 5000 करोड़ रुपया भी वितरित होगा। उम्मीद करते हैं कि कुछ इसमें दैवीय शक्ति का चमत्कार हो कि पैसा बट जाए और लोगों का कल्याण हो। अब अपडेट पे आ जाइए। अपडेट है कि हमने FIR का बात किया था कि जो CRCS के द्वारा दो पेज का Deficiency का दिया जा रहा है, उसके बेस पे FIR ब्रांच मैनेजर पे लोकल स्तर पे हो सकता था। हमने प-, पिछले वीडियो में बताया था, क्योंकि अगर CRCS या सहारा हेड ऑफिस भी बोल रहा है कि हमारे पास डाटा आपका नहीं है, क्योंकि पहले स्टेज में वेरिफिकेशन सहारा के हेड ऑफिस से द्वारा किया जा रहा है, तब आ रहा है नोडल अधिकारी जो स्पेशल ड्यूटी पे रखे गए हैं CRCS के। तो अगर उधर से ये रिप्लाई आ गया कि आपका डाटा मैच नहीं कर रहा है, आप सोसाइटी के मेंबर नहीं हैं, तो इसका ये मतलब है कि ये लोकल लेवल पे गड़बड़ी है, जिसकी जिम्मेदारी टोटली ब्रांच मैनेजर पे चली जाती है। और इस दो पेज के साथ अगर लोग FIR कर देते हैं तो ये इनको प्रूफ करना पड़ेगा कि नहीं, हमने पैसा सही तरीके से जमा किया था, ये डाटा नहीं जाने के कारण ऐसा हो रहा है, जिसका नोटिफिकेशन का सब लोग इंतजार कर रहे हैं। और हमने भी बोला था कि जल्द से जल्द ये जो दो पेज का नोटिफिकेशन CRCS का जारी हो जा रहा है, ये सेंट्रल रजिस्ट्रार के लेटर हेड पे जारी हो रहा है। ये सरकार कह रही है कि आपका पैसा जमा नहीं है, तो ये गड़बड़ी है। तो इसको रोकने के लिए अगर Deficiency का आपको मैसेज आ भी गया है तो एक जनरल सर्कुलर जारी करके रोका जा सकता है कि ये डाटा नहीं मिलने के कारण या 100% डाटा अवेलेबल नहीं होने के कारण ऐसा सबको गया है, और ये डाटा अपलोडिंग प्रोसेस में है, क्योंकि पता चला है कि कुछ SAHARA INDIA के ब्रांच से भी लोग अपना मास्टर फॉर्म बोल लीजिए या जिसका फोटो स्टेट पे जमा हुआ था, जैसे आपका दस बार दस बॉन्ड है और एक ही ओरिजिनल फॉर्म जमा हुआ था, उसके बाद फोटो स्टेट करके लगा दिया गया था। तो ऐसा इंटरनल सोर्स से पता चला है कि फरमान आया है कि जो भी फोटो स्टेट पे जमा हुआ था उसका ओरिजिनल फॉर्म भर के आप लोग अपलोड कीजिए।
लेकिन सहारा के ब्रांचेज एक्टिव नहीं है, उनका बहुत दिनों से व्यवसाय बंद है, पैसा का आमदनी नहीं है, तो उनका रेंट चाहे ऑफिस खर्चा कैसे चलेगा, इसीलिए मैक्सिमम ब्रांच अभी भी ये काम नहीं कर रहे हैं। लेकिन अगर जो Deficiency का मैसेज आ रहा है जिसमें लिखा गया है कि आपका डाटा ऊपर तक नहीं गया है, आपका आप सोसाइटी के मेंबर हैं, इसमें ब्रांच मैनेजर की जवाबदेही हो जाएगी अगर मामला कोर्ट में जाता है। तो इसीलिए मेरा रिक्वेस्ट है कि ब्रांच मैनेजर लोग सहयोग करें और जिनका फॉर्म नहीं गया है अपने खर्चा से भी उसको स्कैन करके भिजवाएं, क्योंकि एक नालंदा में FIR हुआ था। FIR का हम बात कर रहे हैं कि जमाकर्ता तो बहुत है, अब 100 में से 90 आदमी को समझा लीजिएगा, 10 आदमी चले ही जाते हैं किसी कोर्ट में आया थाना में। FIR नालंदा में हुआ है एक, जिसका पेट-, बेल के लिए पिटीशन हाई कोर्ट पटना में फाइल हुआ था और 10 अक्टूबर को उसका बेल ग्रांट कर दिया गया है। ये हमको आपको सबको पता है कि एजेंट ब्रांच मैनेजर की कोई गलती नहीं थी। कोर्ट ये भी मान चुका है कि कहीं ना कहीं गड़बड़ी सहारा मैनेजमेंट में है और जो जमाकर्ता हैं, ये एजेंट हैं या ब्रांच मैनेजर हैं, ये एक तरह से स्टाफ हो गए, स्टाफ की कोई गलती नहीं है। उस बेस पे इनको बेल दे दिया गया है। एंटीसिपेटरी बेल था नालंदा का, ब्रांच मैनेजर पे FIR हुआ है नालंदा में, रूबी देवी कोई क्लाइंट है वो की हुई है, तो पटना हाई कोर्ट से बेल ग्रांट किया गया है और 25,000 का बेल बॉन्ड दिया गया है। तो इसमें दलील सहारा के तरफ से ये दिया गया कि ब्रांच मैनेजर जो है वो सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के नहीं है, जबकि जमा हुआ है क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में, बॉन्ड पे साइन हुआ ब्रांच मैनेजर का। ये जो ब्रांच मैनेजर हैं ये SAHARA INDIA ये कमर्शियल कॉरपोरेशन लिमिटेड के हैं। अब सोचिए आपको कि बताया जा रहा है कि सहारा का जो ब्रांच मैनेजर है वो कमर्शियल कॉरपोरेशन के अंदर आती है, उसके तहत काम करते हैं और 1,81,000 का मामला था और इसमें ये बोल दिया गया कि ब्रांच मैनेजर तो विजिट भी नहीं किया जमाकर्ता के यहाँ पैसा लेने के लिए, इस बेस पर इनका कोई गलती नहीं है। तो पहले कोर्ट का रुख गर्म था, सख्त होके इसमें 7 जुलाई को एक आदेश आया कि पहले ब्रांच मैनेजर पे जो FIR हुआ इसके साथ साथ चेयरमैन क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के और वाइस चेयरमैन, इन दोनों लोगों को पार्टी बनाया जाए इस FIR में। और वही जज साहब हैं, माननीय वही जज साहब हैं जो उसकी सहारा का जो केस लगा था पटना हाई कोर्ट में, जिसमें रिजेक्ट कर दिए थे और 4000 आईए को एक बार में खारिज कर दिए थे, उन उसी बेंच में ये भी लगा है मामला और इसमें बेल दे दिया गया है 25,000 के बॉल, बेल बॉन्ड के साथ।
और ये बोला गया कि ब्रांच मैनेजर को बेल पे रिलीज किया जा सकता है, केस चलेगा नालंदा हाई कोर्ट में, क्या होगा नहीं होगा रिफंड का वो वहां है, लेकिन बेल दे दिया गया। और पहले कोर्ट बोल चेयरमैन और वाइस चेयरमैन, चेयरमैन है अभी के डेट में ऑर्डर को पढ़िएगा तो ये डी के श्रीवास्तव और एक सुधीर कुमार श्रीवास्तव, इन दोनों को पार्टी बनाया गया। अब इस सोचिए ये खेल क्या हो रहा है। पहले कोर्ट पार्टी बनाती है, लगा कि कुछ बड़ा होने वाला है, फिर जाके बेल दे देती है। पार्टी बनाने से क्या फायदा जब आपको बेल ही देना था। तो अप्रैल से मामला चला आ रहा है और अक्टूबर में आके बेल आप दे रहे हैं, और उसके पहले पार्टी बनाते हैं चेयरमैन वाइस चेयरमैन को, उसके बाद उसके कोई कार्रवाई नहीं करते। और यही जज साहब, माननीय जज साहब जो कि सुब्रत राय वाले मामला में केस को ये किए थे, बेल नहीं देते हुए सारा आईए को एक बार में बिना किसी ऑर्डर के खत्म करवा दिए थे, जिसमें इतना ड्रामा हुआ था कि 12 बजे यहाँ से कोर्ट में माननीय जब जस्टिस ये संदीप कुमार जी ने ऑर्डर दिया कि उनको बुलाइए फिजिकली पटना हाई कोर्ट में, और 2 बजे सुप्रीम कोर्ट से आदेश आ जाता, आ जाता है कि नहीं आप नहीं बुला सकते, तो वो बेंच ट्रांसफर हो गया था। अगला बेंच में अंजनी कुमार जी के पास सहाय जो है उनके पास केस लगा था और ये मामला रफा दफा हो गया था। उसी जज साहब के पास फिर ये भी बेल वाला सहारा वाला मैटर जाता है, ये संजोग देखिए, और उन्होंने बेल दे दिया और बोला कि ठीक है जो कोर्ट में मामला चल रहा है उसका निस्तारण होगा, लेकिन फिलहाल इनको बेल ग्रांट किया जाए। तो यही आप लोगों को बताना था कि ब्रांच मैनेजर की कोई गलती नहीं है, एजेंट की कोई गलती नहीं है। हाँ, सहयोग उनसे चाहिए, उनको करना चाहिए, लेकिन अभी का जो मैसेज आ रहा है इसमें जवाबदेही उनकी हो जाएगी। अगर ये सहारा बोलती है कि मेरे पास तो डाटा ही नहीं है, सीआरसी बोलती है डाटा ही नहीं है, तो डाटा नहीं तो पैसा भी नहीं गया ऊपर, इसका मतलब ये तो लोकल लेवल का गड़बड़ी है। इसीलिए आप लोग सहयोग करें और जिनका जिनका Deficiency का मैसेज आया है कि डाटा नहीं है वो भेजें। अगला बात है कि बैंक स्टेटमेंट आईटीआर का हम लोग बोल रहे हैं आपसे कि इसका कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि अगर आपको पकड़ना ही है तो आप SAHARA INDIA से पूछिए कि मोड तो पता है ना किस मोड में 2017-18 में लोग जमा किए, मैक्सिमम कैश है 95% कैश में डिपॉजिट हुआ, और 20,000 से ज़्यादा कहीं आप बैंकिंग सेक्टर में डिपॉजिट एफडी के रूप में आप कैश नहीं कर सकते हैं, ये नियम है, आप लोग जान लीजिए। आज के डेट में भी 20,000 से ज़्यादा कोई कैश नहीं रिसीव कर सकता है, आप ज़मीन खरीद रहे हैं चाहे कहीं भी, और कहीं आप मार्केट में कोई सामान खरीद रहे हैं सोना या कुछ भी, तो मैक्सिमम लिमिट 2 लाख है, ये इनकम टैक्स का रूल है, उससे ज़्यादा कोई कैश नहीं रिसीव कर सकता है। सामान खरीद रहे हैं तो 2 लाख तक और डिपॉजिट कर रहे हैं तो 20,000। तो उस समय कैसे 20,000 से ज़्यादा रिसीव कर ली सहारा, सहारा को पेनल्टी कीजिए आप, तो गलती सहारा का था, तो आपको पकड़ना है सहारा को। आप Deficiency का मैसेज भेज रहे हैं क्लाइंट को कि आप आईटीआर और बैंक स्टेटमेंट दीजिए, जो कि आपके जुरिस्डिक्शन में ही नहीं है, आपके प्रीव्यू में नहीं है CRCS के। इनकम टैक्स को है राइट मांगने का आपका डिटेल, जब बैंक में हम लोग कहीं जमा करते हैं तो वो पैन कार्ड मांगता है, पैन कार्ड से वो इंफॉर्मेशन इनकम टैक्स को चला जाता है एनुअली। अब इनकम टैक्स का काम है कि आपको नोटिस करे नहीं करे, आपसे आईटीआर का डिटेल ले। बैंक को ये राइट नहीं है कि आपके पूछे कि ये पैसा आप कहाँ से लाए, हम कहीं से लाए, इसका पूछने का राइट इनकम टैक्स को है। हाँ, अगर आपको पूछना था, था जब जमा हो रहा था तब आप कहाँ सोए हुए थे, चाहे वो इनकम टैक्स विभाग हो चाहे CRCS हो, कि एक आदमी का बीस हजार से ज्यादा जमा हो, हो गया कैश में, आपको उसी समय रोकना था। जब आप इतना जागरूक हैं तो उसी समय जब अपने से लोग आज जमा कर रहा है, मल्टीपल मेंबरशिप क्यों बनाएगा? इसका मतलब कि सहारा का साजिश था, एक आदमी से आप बीस हजार से ज्यादा नहीं जमा ले कर सकते हैं, इसीलिए दस गो मेंबरशिप बना दिया गया, दस गो बॉन्ड तोड़ दिया जाता था कि हाँ उन्नीस उन्नीस हजार का आपका हम पांच गो बॉन्ड कर देते हैं, एक लाख एक बार नहीं करके। तो ऐसा नियम नहीं होता है इनकम टैक्स में। अगर आपको कैश पेमेंट पे रोक है कि इतना से नहीं करना है, वो चाहे आप तोड़ तोड़ के करिए चाहे एक बार करिए, आदमी एक ही है। इस तर, इस तरीके से आप सबको जोड़ के एक आदमी काउंट किया जाता है कि आप एक आदमी से बीस हजार से ज्यादा नहीं ले सकते हैं। अब पांच पांच हजार करके दिन में पच्चीस बार आप रिसीव करिए, बोले कि तो पांच हजार है, तो ऐसा नियम नहीं होता। इसीलिए क्या आप दस मेंबरशिप बनाएं कि दसों मेंबरशिप अलग अलग रहेगा और ऐसे ही तेरी मेरी करते रहेंगे। और अभी तक डाटा नहीं भेजना हेड ऑफिस, ये इसका प्रूफ है कि सहारा को लग नहीं रहा था कि हमको डाटा का जरूरत पड़ेगा, भुगतान का करना पड़ेगा। क्यों नहीं आज तक आप डाटा मंगवाए? क्या CRCS में एक क्लेम नहीं जाता तो डाटा आप नहीं मंगाते? आप मान चुके थे कि पैसा लेना देना नहीं हमको, जो हो गया सो हो गया। डाटा तो कम है, आप तो प्रोसेस था कि आप पैसा जमा किए तो पैसा आप मंगा लिए और डाटा रहने दिए ब्रांच में। तो ये सीधा सीधी रिफ्लेक्ट कर रहा है कि गड़बड़ करने की मंशा ही थी शुरू से SAHARA INDIA, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। खैर अभी वीडियो को लंबा नहीं करते हैं, अभी के लिए इतना ही। अब दुर्गा पूजा का आप लोग आनंद लीजिए, जैसा भी अपडेट रहेगा हम आप लोग को करते रहेंगे सही सही। अभी इंतजार करिए, Deficiency का 30 दिन बीत जाने के बाद भी अप्लाई नहीं होना एक तरह से इसका संकेत है कि कहीं ना कहीं Deficiency पर कुछ गाइडलाइन आएगा कि क्या Deficiency पर आप लोग क्या दें। नाम गड़बड़ है तो उसके लिए एफिडेविट लगता है हर एक जगह कि हाँ ये नाम, ये नाम, ये नाम, आपका चार नाम से आपको बुलाया जाता है, चारों व्यक्ति एक ही हैं, इसका एक सौ रुपया में एफिडेविट बनता है, उसको लगा दिया जाता है कि, कि हम ही ये डिक्लेयर कर रहे हैं कि ये चारों व्यक्ति हम ही हैं, चाहे वो नाम कोई भी हो। तो ऐसा आप एफिडेविट कर सकते हैं। कोई गलत आप डाटा डाल दिए हैं, कोई आपका बॉन्ड छूट गया है तो उसके लिए आप ओपन होगा तो अप्लाई कर दीजिए। लेकिन जो बोला जा रहा है कि मल्टीपल मेंबरशिप है, बैंक स्टेटमेंट, आईटीआर, डाटा नहीं है, इस सब का समाधान जब तक टोटल फॉर्म नहीं जाएगा तब तक नहीं हो सकता है। और इस पे प्रॉपर जितना कम ये Deficiency का मैसेज है उसका पॉइंट वाइज रिप्लाई देना है CRCS और सहारा को कि क्या Deficiency है, तो आप रिप्लाई में क्या-क्या दें, तभी आप लोग देना शुरू करिएगा। अगर रीओपन पोर्टल होता है तो भी हड़बड़ा के कुछ नहीं देना है। इसमें 30 दिन के बाद भी नहीं रीओपन होना रीअप्लाई, ये बताता है कि कहीं ना कहीं कुछ गाइडलाइन आएगा, जो कि वहां तक इंफॉर्मेशन पहुंचा हुआ है कि ये समाधान जमाकर्ता के लेवल पे नहीं हो सकता है, आप चाह के भी नहीं कर सकते हैं। अब मल्टीपल मेंबरशिप है, इसमें आप क्या कीजिएगा। तो ऐसा ही कुछ निराधार है, हम बहुत पहले से बता रहे हैं कि Deficiency, घबराने की बात नहीं है। जो लोग क्लेम नहीं किए वो करते रहें। रीओपन अगर दुर्गा पूजा बाद हो जाता है पोर्टल तो उसके पहले नोटिफिकेशन भी आ जाना चाहिए, ऐसा उम्मीद लगाया जा रहा है। ठीक है, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।